Star plus की पॉपुलर Serial Anupama में हमें धमाकेदार ट्रैक देखने को मिल रहा है। हेलो दोस्तों, मैं हूं कोमल और आप अपना चैनल देख रहे हैं Bollywood Spy. वेल, जैसा कि हमने अब तक एपिसोड में देखा है कि Samar को रोहन फ़ोन करता है और कहता है कि अगर पुलिस को कंप्लेंट किया तो तुमने जो वहाँ रॉड छोड़ी थी, मैं भी तुम्हें अटेम्प्ट टू मर्डर में फंसा दूंगा और हम दोनों के बीच है ना ये बात, तो हम दोनों ही सुलझाते हैं ना। ओ सॉरी, मैं ही सुलझाऊंगा ना। और आज रात मैं तुम्हारे गली में डांडिया पर आऊँगा और देखता हूँ कि कौन रोकता है मुझे। वेल, तभी Samar कहता है कि ठीक है, आज तू आ और मेरी माँ और मिस्टर शाह का गुस्सा देखेगा ना तो सीधे तू अमेरिका वापस भागेगा। आगे हम देखते हैं कि घर पर पाखी है, कहती है कि हमारे वहाँ इस बार गरबा में प्राइस मनी काफ़ी हाई है और बेस्ट कपल के लिए एक लाख ग्यारह हज़ार रुपये है। और तभी पाखी कहती है बा ये तो आपको ही जीतना है। और बा ताने मारते हुए कहती है कोई खुशी तो है नहीं और इसी में खुशी मना लेते हैं। तभी पाखी कहती है कि पापा इतने बिजी रहते थे कि कभी वो पार्टिसिपेट नहीं कर पाए मम्मी के साथ बेस्ट कपल के लिए। और तभी Kavya कहती है हम करेंगे ना, हम भी जीत सकते हैं। तभी तोशु कहता है कि हम और किंजल भी जीत सकते हैं बेस्ट कपल का प्राइस। वेल, तभी Kavya कहती है कि आज तो दो तीन प्राइज अपने घर में आ ही जाएंगे। आगे हम देखते हैं कि अनुज Samar को समझाता है कि जाओ अपनी फैमिली को सब कुछ सच सच बता दो कि तुम क्या करके आए हो। तभी Samar कहता है कि मेरी भी एक शर्त है, मैं सबको बता दूंगा लेकिन आपको आना होगा, आज आपको मेरी गली में आना ही पड़ेगा। अनुज हामी भर देता है। वहीं हम देखते हैं कि Samar आता है घर पर तो Anupama देखकर पहले तो पूछती है Samar से कि कैसे हो। तभी वहां पर vanraj आता है और कहता है पुलिस स्टेशन चलते हैं और Samar मना कर देता है, कहता है आज नहीं, आज फेस्टिवल है, आज कोई नेगेटिविटी नहीं चाहिए। तोशु कहता है कि आखिर इसे हो क्या गया है। vanraj कहता है शायद Samar पुलिस स्टेशन जाने में घबरा रहा है, आज अगर नहीं हो पाया तो कल जाएंगे। तभी Anupama कहती है कि इसी बीच रोहन ने कुछ किया तो। तभी vanraj कहता है हम सभी हैं नंदिनी का ख्याल रखने के लिए। आगे हम देखते हैं कि अनुज है जो Anupama के ख्यालों में खो जाता है और इसी दौरान Anupama और अनुज का एक Romantic Moment भी देखने को मिलता है। आगे हम देखते हैं कि देविका आती है और कहती है ये लहंगा मेरे लिए है। तभी अनुज कहता है नहीं, मैंने Anupama के लिए लिया है ये स्पेशल लहंगा और पता नहीं क्यों ऑर्डर कर दिया जबकि मुझे पता है कि मैं ये दे नहीं सकता हूँ। देविका कहती है कि मैं दे देती हूँ। आगे हम देखते हैं कि देविका Anupama को वो लहंगा देती है। Anupama लहंगा देखकर बेहद खुश हो जाती है और कहती है कि मेरे पसंद के कलर हैं जो मैंने कई सालों से नहीं पहने हैं। तभी देविका कहती है कि अब जा जल्दी पहनकर आ। पाखी है लहंगे की तारीफ करती है और vanraj को अनुज का एक लेटर मिलता है जो कि उसने Anupama के लिए लिखा होता है। वेल, आगे अब देखना है कि vanraj इस लेटर को क्या Anupama को दिखाता है या लेगा अनुज से कोई और बदला। जानिए, देखना ना भूलें Anupama टेलीविजन के लेटेस्ट अपडेट्स और चटपटी गॉसिप्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।